तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं प्लास्टिक इंजीनियरिंग के ऊपर स्टूडेंट्स के तीन डाउट मैं आपसे क्लियर करने वाला हूँ। पहला डाउट स्टूडेंट्स का यह होता है कि इस कोर्स का कोर्स लेवल क्या है। उसके बाद मैं आपसे डिस्कस करूँगा कि यह जो कोर्स है वो कितने वर्ष का कोर्स होता है। और अंत में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूं कि अगर आपको प्लास्टिक इंजीनियरिंग का कोर्स करना है तो इसके लिए आखिर Eligibility Criteria क्या है। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हो Educational Words Touch channel. तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं प्लास्टिक इंजीनियरिंग के ऊपर स्टूडेंट्स के तीन डाउट मैं आपसे क्लियर करने वाला हूं। आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हो, आपको कई कोर्सेज की वीडियोस मिल जाएंगी। तो चलिए अब हम अपनी इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि what is a course duration, यानी अगर आपको प्लास्टिक इंजीनियरिंग का कोर्स करना है तो यह कोर्स कितने वर्ष का कोर्स होता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आपको प्लास्टिक इंजीनियरिंग का कोर्स करना है तो यह कोर्स चार वर्ष का कोर्स होता है। अगर आप ट्वेल्थ की क्लास पास करने के बाद इस कोर्स को बीटेक के जरिए करते हो तो यह कोर्स चार वर्ष का होता है। लेकिन अगर आप इस कोर्स को डिप्लोमा करने के बाद ट्राई करते हो तो यह कोर्स आपको तीन वर्ष का कोर्स मिलेगा, यानी इस कोर्स में आपको सेकंड ईयर में ही डायरेक्ट एडमिशन मिल जाएगी। अभी मैं आपको बताने वाला हूँ what is course level, यानी जो प्लास्टिक इंजीनियरिंग का जो कोर्स है वो किस लेवल की कैटेगरी में आता है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप ट्वेल्थ के बाद इस कोर्स को करते हो तो यह कोर्स आपको अंडर ग्रेजुएट कैटेगरी में मिलेगा। बीटेक के बाद होता है एमटेक, और एमटेक में यह कोर्स आपको पोस्ट ग्रेजुएट लेवल की कैटेगरी का मिलेगा। और अंत में मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ what is Eligibility Criteria, यानी अगर आपको प्लास्टिक इंजीनियरिंग का कोर्स करना है तो इसके लिए आखिर आपको क्या करना होगा। इसके लिए दोस्तों जो ट्वेल्थ की क्लास है वो आपको साइंस के सब्जेक्टों के साथ पास करनी होगी। आपको ट्वेल्थ की क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स जैसे सब्जेक्ट आपको पढ़ने ही हैं। ट्वेल्थ की क्लास पास करने के बाद आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करने के बाद ही आपको प्लास्टिक इंजीनियरिंग में एडमिशन मिल सकता है। लेकिन दोस्तों कई कॉलेजेस ऐसे होते हैं जो आपके ट्वेल्थ की मेरिट बेस पर ही आपको डायरेक्ट एडमिशन दे देते हैं। तो आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज में इस कोर्स के लिए आप डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हो। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि इस कोर्स में आपको थ्योरी के साथ प्रैक्टिकल की नॉलेज भी दी जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने प्लास्टिक इंजीनियरिंग के ऊपर स्टूडेंट्स के कुछ डाउट क्लियर किए हैं, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। और अगर आपको प्लास्टिक इंजीनियरिंग के ऊपर कुछ और वीडियोस अगर आपको देखनी है तो मैंने उन वीडियोस का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां जाकर देख सकते हो। तो अंत में दोस्तों अभी आपको यह वीडियो कैसी लगी? अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।